असलाम वलेकूम वेलकम टू माई चैनल खुश्णुमा व्लॉग्स फुट फैमिली और फ्रेंड्स कैसे हैं मेरे वीवर्स I hope सभी लोग अच्छे से होंगे और अपने घरों में कुश होंगे चलिए फिर मैं मेरे केरला व्लॉग के साथ आ चुकी हूँ और इस व्लॉग में मैं बताने वाली हूँ हम लोग कैरला में जो है हमारा सेकेंड लास्टे है और इधर जो अब हम आ चुके हैं कोवलम बीच के वहां एक हमने होटल में स्टे किया था वन नाइट स्टे जो की काफी अच्छा था और ये नाइट का डिनर टाइम हो चुका है आप देख सकते हैं हमारा डिनर हो चुका है तो ये हम लोग वॉक करने निकलेते तो सामने देखिए स्टे काफी अच्छा था और ये नेक्स टे मॉनिंग का व्यू है और हमारे कॉर्टेज में से सुमिंग पुल दिख रहा था और इदर में जूला जूलरी थी और ये देखिए अभी हम मॉनिंग का ब्रेक्फस्ट करने आ चुके हैं और उनका हमेशा मॉनिंग में बुफे लगता है तो बुफे में जो था इडली, चटनी, सामबार यह सारी चीजे थी और नौत इंडियन नाष्टे भी थे जैसे की रोटी भाजी यह सारी चीजे बहुत ही अच्छी थी आपको जो खाना आप ट्राइ कर सकते थे गर्मा-गर्म सारी चीजे थी चीक है और नाष्टा अब नाष्टा दर की ने लिए ने हैं अगे इन फिर मूब मुपष झंड़ लोग गीजे कर तो शर्किंद रही इने मैल्योग यह झाल ऑविव कना साथ्टा मूंस अब्सक्रफू इन नाष्टा गया Carry पकी रही थी यह झालसंग बड़े इने नाष्टा घूसी आई यह बारस धाह denn वी कि अभेट छूब ऑे ले इन दिया लेगा पूंदा अजया्ट खिटिए अप्टर कर दिया हो जोगता है कि दूब बन्हाइल ने अभंदाली पुट्ट पूंदा पूंदाओ से बिफटा सबना मत अप्टर पोगता है सारे! यहाई हcartा! इना यहाई है और यहाई है यहां यहाई होगा यू यहाई है, ऍूDay nella यहाई है य हो पने हैई, Belly E confuse चुझ आफ आफ दॉण मूँदर इना अप्छें lace सारे जानCuतीकyal dużender वेद प्रोटर्स जोली का एक क्रίν प्रोट स Неया अ हूएंग! अ क्रोटी नॉफ अमका क्रीडाओीUP झाने में संपी जहरान एंक इने फोली सेंशनल अास friendshipण फласт मेंत, सुन्सीति प्रोटरी थाए प्राधिन प्राधिने प्रेरी failure झाया है नते कि इसे कि वह उ्याइो, freॉ neuralआ तो फिति ने है यार प्राधिने यार प्रातो मिल्खीर क पेन चेट लेर आवरत पिलेड़न, लेह प्रहों ठीद, रुटे मैंठीडर सेल ले तरह भोलेता लेकि लेड़ लेड़न, लेड़ना पीकिल को एलीड़ना प्रदाब लेर में लेड़ना सेल्ग लेह व्हाल लेड़ना धन्यख। अभी हम नयार रिवर में आ चुके हैं और अभी हम बोटिंग के लिए रेडी हो रहे हैं आपने सारी एक्स्प्लेनेशन तो सुन लियोगी इस तरह उन्होंने सारा एक्स्प्लेम किया है अब हम लोग एक प्राइवेट बोट पर बैट कर सारा जो है हम जितने भी स्पोर्ट उन्होंने आप लोगों को बताए हैं वो सारे स्पोर्ट यह हमें बोट से दिखाएंगे और काफी अच्छी राइट थी बोट की काफी मज़ा भी आया हर एक चीज हमने एकदम क्लोस से देखी तो काफी अच्छा लगा यह देखिए अब हमारी बोट निकल चुकी है और आपको दिख रहे होंगे आजू बाजू कितनी चोटी चोटी बोट भी है और इस पानी के बीच में जो है आपको कुछ रेस्टोरेंट भी मिलेंगे जहांकि आप बोट हॉल्ट करके या आप लंच भी कर सकते हैं और यह देखिए यह हम आफटर ब्रेकफस्ट ही निकल क्लावू चुके थे तो इस टाइम का व्यू जो है काफी अच्छाव दिख रहा है और आपको दिख रहा होगा दोनों बाजू जो है greenery जो की काफी अच्छा था और यह जहां से entry हो रही है इधरी से final जो exit भी होगा और यह देखिए यह भी boat जो है दीरे दीरे जा रही है आपको सारे जो है water plants, aquatic plants जो होते हैं वो देखने को मिलेंगे जो पानी के plant होते हैं और माशाला से हमें बहुत सी चीज़े इन्होंने plant में भी बताई जो की काफी अच्छी थी और यहां पे आपको coconut के trees वगेरा भी देखने को मिलेंगे ठीक है माशाला बोट राइडिंग भी करके काफी अच्छा लगा और जो बोट राइड कर रहे थे वो सारी चीज़े हमें बताते वे जा रहे थे और यह देखिए आपको coconut trees वगेरा भी मिलेंगी रास्ते में ठीक है यह देखिए और यह देखिए अब हम बीचो बीच आ चुके हैं और माशाला से इतना greenery यह पानी दिखने में ऐसा लग रहा है मगर जब हम इसको बोटल में फिल करेंगे तो आपको एकदम clear water दिखेगा और यह देखिए right में जो है आपको cottages दिखेंगे जो की restaurant type है ठीक है और आप चाहिए तो उदर halt करके stay भी कर सकते हैं और यह देखिए यह coconut forest है ठीक है यहाँ पे coconut की खेती होती है केरला as if famous है coconuts के लिए ठीक है आपको इदर different variety of trees देखने को मिलेंगे देखिए यह coconut tree कैसे band है ठीक है और यह जो है पानियों में भी जो है plants है और कैसे कैसे यह रास्ते बना कर हमें पानियों के बीच में से लेकर जा रहे हैं जो की देखने में काफी खुबसूरत और अच्छा experience भी था ठीक है और अगर आप कैरला आएं तो इस जगर पर जरूर आएं आपको काफी कुछ देखने को और सीखने को भी मिलेगा ठीक है और जो बोट चला रहे थे वो हमें यह भी बता रहे थे जो की बाटनी के student होते हैं जो study of plants करते हैं वो लोग भी आते हैं इदर different types of plants collect करने के लिए और उ इस पे study करने के लिए ठीक है पोटैनिकल गार्डन के लिए आप देख सकते हैं अभी इदर देखिए trees वगेरा आपको दिखेंगी grasses दिखेंगी और राइट में जो है मॉस्क भी है ठीक है अब बोल सकते हैं पानी के करीब में माशालला से बहुत ही पसूरत लग रहा था और जिस दिन हम इदर आये थे वो काफी अच्छा था दिन और ये देखिए आपको दिख रहे होंगे और जो mangroves के बारे में उन्होंने बताया है ये mangroves आ गया है ठीक है और अब हम क्रॉस करके आगे चलते जा रहे हैं आगे चलते जा रहे हैं और जितने भी points उन्होंने बताये हैं वो सारे points इन्होंने हमें दिखाए है ठीक है और ये देखिए अब जो है golden sand beach के बारे में जो इन्होंने बात की थी वो sand beach है ये भी एक इनका destination है जहांपे halt किया जाता है और यहांपे उतरने के बात जो है हमें relaxation feel होता है और ये sand जो है सही में goldenish color की थी इसले इस beach का नाम है golden sand beach और यहांपे उतर कर हमने नारेल पानी भी पिया और कुछ photos भी click करवाई और ये देखिए ये waves आपको दिख रही होगी बीच पे जो की काफी अच्छी और बड़ी लहर आ रही थी और काफी हमने enjoy किया और अभी हम निकल चुके हैं golden sand beach से यहांपे photo clicking भी होती है और यहां पर इस चुरीन बताएंगे जो की golden sand beach और इनका backwater lake जहां मिलता है वो चीज भी इदर इनो ने दिखाई और फिर ये देखिए ये जो है elephant stone है जो की elephant stone मतलब elephant की तरह दिखता है दूर से आपको दिख रहा होगा ठीक है जो की ये भी इनका export है और ये देखिए ये सारे cottages है या इधर one night stay भी होते हैं आप चाहिए तो halting करके आप इधर one night stay भी कर सकते हैं ठीक है वो भी एक अलग experience होता है हर इसका जो है अलगी मज़ा मिलता है और अभी देखिए ये cottages माशालला से कितने खुबसूरत लग रहे हैं ठीक है और ये cottages इधर ये एक जगह still रहते हैं और ये आप देखिए ये mother mary का जो है statue बना है और इधर भी एक destination है जहां photo clicking अगेरा कराई जाती है इधर halt करने के बाद और ये statue जो है अंडे का जो योग होता है और शेल ये दोनों चीजे जो है mix करके उसको piece कर ये statue बना हुआ था और अब देखिए अब हम लोग return जा रह हैं और अब जो है हमारे जो destination जो भी cover होने थे वो हमने almost cover करके अब हम यूटन लेके वापस जा रहे हैं और ये देखिए ये over bridge आ चुका है अब यहां से अब हम back जा रहे हैं ठीक है और देखिए यहां पे आपको coconut trees जो है बहुती जादा देखने को मिलेगी ठीक है अब य मज में आ गया होगा कि हम इसी रास्ते से वापस आये थे और अभी हम यहीं से return हो रहे हैं जैसे कि मैंने starting में बताया है कि हमारा जो है entry भी यहीं से है exit भी वही से है ठीक है माशाला से जो है काफी अच्छा experience हुआ और फिर जो है हम यहां से केरला से होकर अब हम कन्या कुम के लिए हम लोग निकल चुके थे और लंच टाइम हो चुका था तो हमने एक होटल में जो है लंच करने के बाद फालूदा लिया था और अब हम लोग निकल चुके हैं और यह आपको दिख रहा होगा अभी यहां पे कितने beautiful shells वगेरा है और यह भी एक कन्या कुमारी का जो हैं तो कन्या कुमारी भी घूम लेते हैं ठीक है और यह देखिए यह टिकेट के लिए इतनी रश थी और इधर भी काफी अच्छा लगा यह हमारा जो है second last day है ठीक है यहां पे कोई वहां के जो आपको ships दिख रही है जो की काफी फुल होकर फुली पैक होकर यह शिप गई थी यहां पे हर कास्ट के लोग आपको देखने को मिलेंगे और इधर जो है इनका एक spiritual टेमपल भी था जो की काफी अच्छा था देखने में और काफी बड़ा था लोग यहां पर दर्शन के लिए भी विजिट कर रहे थे आप देख सकते हैं ठीक है और तूरिस लोग भी इदर काफी दिख रहे थे स्कूल से बच्चे भी काफी आये थे दर ठीक है और यह विवे का नं स्टैच्व आपको देख रहा होगा यह जो है अरेब्यस सी में यह सारी चीजे हैं जो की हमें बोट पर से उतारते हैं शिपर से और फिर बाद में वापिस लोड फुल लोट करते हैं शिफ फिर वापस ड्रॉप करते हैं तो ये थोड़ी थोड़ी दूरी पर है और ये जो सारे जो आपको स्पॉट्स दिख रहे हैं ये अरेबियन सी में है ये देखिए अभी हम जो है वापस हमारी शेप रिटर्न आ चुकी है और अब हम लोग होटल में जाने के लिए रेडी हो चुके हैं इबनिंग का वक्त हो चुका है चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट व्लॉग में अल्ला हाफीज